मोक्षा क्या गोमती मोक्ष की प्राप्ति कर पाए। माँ, कुंभ नहाने चलोगी? काफी दिन से कह रही थी कि मुझे गंगा नहला ला, इस बार तुम्हें नहला लाता हूँ। आज ट्रेन का टिकट करा लिया है। ये सुनकर गोमती चहक उठी, तू सच कह रहा है श्रवण, मुझे यकीन नहीं हो रहा। यकीन करो माँ, ये देखो टिकटें। श्रवण ने जेब से टिकटें निकालकर गोमती को दिखाईं और बोला, अब जाने की तैयारी कर लेना, जो जो सामान चाहिए बता देना। अगले हफ्ते आज के ही दिन चलेंगे। कौन कौन चलेगा बेटा? सभी चल रहे हैं न? नहीं माँ, सब जाकर क्या करेंगे? कुंभ पर बहुत भीड़ रहती है, सबको संभालना मुश्किल होगा। बस हम दोनों ही चलेंगे। गोमती ने श्वेता की ओर देखा। उनके अकेले जाने से कहीं बहू नाराज न हो। उन्हें लगा कि इतनी उम्र में अकेली बेटे के साथ कैसे जाएंगी, श्रवण कैसे संभालेगा उन्हें। घर में तो जैसे तैसे अपना काम कर लेती हैं, बाहर कैसे उठेगी बैठेगी, घड़ी घड़ी श्रवण का सहारा मांगेंगी। फिर कहीं सबके सामने ही श्रवण झल्लाने लगा तो दुविधा हुई उन्हें। अब क्या सोचने लगी, मान जी आपके बेटे कह रहे हैं तो घूम आइए, हम सब तो फिर कभी चले जाएंगे। इसके बाद पूरे बारह साल बाद ही कुंभ पड़ेगा। बहू, क्या श्रवण मुझे संभाल पाएगा? गोमती ने अपना संशय सामने रखा तो श्रवण हंस पड़ा। माँ को अब अपने बेटे पर विश्वास नहीं है। जैसे आप बचपन में मेरा ध्यान रखती थी वैसे ही रखूंगा, कहीं भी आपका हाथ नहीं छोड़ूंगा, खूब मेला घुमाऊंगा। श्रवण की बात पर गोमती प्रसन्न हो गईं। उनकी चिरप्रतीक्षित अभिलाषा पूरी होने जा रही थी। कुंभ स्नान कर मोक्ष पाने की कामना वह कब से कर रही थी। कई बार श्रवण से कह चुकी थी कि मरने से पहले एक बार कुंभ स्नान करना चाहती हैं। कुंभ पर नहीं ले जा सकता तो ऐसे ही हरिद्वार ले चल। वक्त खिसकता रहा, बात टलती रही। अब जब श्रवण अपने आप कह रहा है तो उनका मन प्रसन्नता से नाचने लगा। उन्होंने बहू बेटे को आशीर्वाद से लाद दिया। एक रात एक दिन का सफर तय कर माम बेटा दोनों इलाहाबाद पहुंचे। गोमती का तो सफर में ही बुरा हाल हो गया। ट्रेन के धड़ धड़ के शोर और सीटी ने रात भर गोमती को सोने नहीं दिया। श्रवण का हाथ थामे वह बार बार टॉयलेट जाती रही। ट्रेन खिसकने लगती तो पाँव डगमगाने लगते, गिरती पड़ती सीट तक पहुंचती। अभी सफर शुरू हुआ है माँ, आगे कैसे करोगी? संभालो स्वयं को। संभाल रही हूँ बेटा, पर इस बुढ़ापे में हाथ पांव झूला बने रहते हैं, पकड़ ढीली पड़ जाती है। इसका इलाज मुझ पर नहीं है। वह बेबस सी हो जाती। कोई बात नहीं, मैं हूं न, सब संभाल लूंगा। श्रवण उनकी बेबसी को समझता। खैर, सोते जागते गोमती का सफर पूरा हुआ।
गाड़ी इलाहाबाद स्टेशन पर रुकी तो प्लेटफॉर्म की चहल पहल और भीड़ देखकर वह हैरान रह गईं। श्रवण ने अपने कंधे पर बैग टांग लिया और एक हाथ से मां का हाथ पकड़कर स्टेशन से बाहर आ गया। शहर आकर श्रवण ने देखा कि आकाश में घटाएं घुमड़ रही थीं। ये सोचकर कि क्या पता कब बादल बरसने लगे, उसने थोड़ी देर स्टेशन पर ही रुकने का फैसला किया। मां के साथ वह वेटिंग रूम में जाकर बैठ गया। थोड़ी देर बाद मां से बोला, मां, नित्यकर्म से यहीं निबट लो, जब तक बारिश रुकती है हम आराम से यहीं रुकेंगे, पहले आप चली जाओ। और उसने इशारे से मां को बता दिया कि कहाँ जाना है। थोड़ी देर में गोमती लौट आई। फिर श्रवण चला गया। श्रवण जब लौटा तो उसके हाथ में गर्मागर्म चाय के दो कुल्हड़ और एक थैली में समोसे थे। माम बेटे ने चाय पी और समोसे खाए। थोड़ा आराम मिला तो गोमती की आंखें झपकने लगी। पूरी रात आंखों में कटी थी। वहीं सोफे की टेक लेकर आंखें मूंद ली। करीब घंटे भर बाद सूरज फिर से झांकने लगा। वर्षा के कारण स्टेशन पर भीड़ बढ़ गई थी। अब धीरे धीरे छंटने लगी। गोमती और श्रवण ने भी ऑटो रिक्शा पकड़कर गंगा घाट तक पहुंचने का मन बनाया। ऑटो रिक्शा ने मेला क्षेत्र शुरू होते ही उन्हें उतार दिया। करीब एक किलोमीटर पैदल चलकर वे गंगा घाट तक पहुंचे। गिरते पड़ते बड़ी मुश्किल से एक डेरे में थोड़ा सा स्थान मिला। दोनों ने चादर बिछाकर अपना सामान जमाया और नहाने चल दिए। गोमती ने अपने अब तक के जीवन में इतनी भीड़ नहीं देखी थी। कहीं लाउडस्पीकरों का शोर, कहीं भजन गाती टोलियां, कहीं साधु संतों के प्रवचन, कहीं रामायण पाठ, खिलौने वाले, झूले वाले, पूरी चौरी, चाट व मिठाई की दुकानें, धार्मिक किताबों, तस्वीरों, मालाओं व सिंदूर की दुकानें, हर जाति धर्म के लोगों को देख देख कर गोमती चकित थीं। लगत था किसी दूसरे लोक में आ गई हैं। वह श्रवण का हाथ कसकर थामे थीं। भीड़ में रास्ता बनाता श्रवण उन्हें गंगा किनारे तक ले आया। यहाँ भी खूब भीड़ और धक्कम धक्का था। श्रवण ने हाथ पकड़कर मां को स्नान कराया, फिर स्वयं किया। गोमती ने फूल बताशे गंगा में चढ़ाए। जाने कब से मन में पली साध पूरी हुई थी। हर्षातिरेक में आंसू निकल पड़े। हाथ जोड़कर प्रार्थना की कि हे गंगा मैया, श्रवण सा बेटा हर माँ को देना। आज उस के कारण तुम्हारे दर्शन कर सकी हूँ। श्रवण ने माँ को मेला घुमाया, खूब खिलाया पिलाया। थक गई हूँ, अब नहीं चला जाता। श्रवण गोमती के कहने पर श्रवण उन्हें डेरे पर ले आया। माँ, तुम आराम करो, मैं घूमकर अभी आया। थोड़े रुपए अपने पास रख लो। उसने माँ को रुपए थमाए।
मैं इन रुपयों का क्या करूंगी? तू है तो मेरे पास। फिर पाँच माइनस दस रुपये हैं मेरे पास, गोमती ने मना किया। वक्त बेवक्त काम आएंगे, तुम्हारा ही कुछ लेने का मन हो या कहीं मेले में मेरी जेब ही कट जाए तो। श्रवण के समझाने पर गोमती ने रुपए ले लिए। गोमती ने रुपए संभाल कर रख लिए। उन्हें ध्यान आया कि ऐसे मेलों में चोर उचक्के खूब घूमते हैं, लोगों को बेवकूफ़ बनाकर हाथ की सफाई दिखाकर खूब ठगते हैं। श्रवण चला गया और गोमती थैला सिर के नीचे लगा बिछी चादर पर लेट गईं। उनका मन आह्लादित था। श्रवण ने खूब ध्यान रखा है। लेटे लेटे आंखें झपक गईं। जब खुली तो देखा कि सूरज ढलने जा रहा है और श्रवण अभी लौटा नहीं है। उन्हें चिंता हो आए। अनजान जगह, अजनबी लोग, श्रवण के बारे में किससे पूछें? अपना थैला टटोल कर देखा, सब कुछ यथास्थान सुरक्षित था। कुछ रुपए एक रुमाल में बांधकर चुपचाप कपड़ों के साथ थैले में डाल लाई थी। सोचा था पता नहीं परदेश में कहाँ जरूरत पड़ जाए। उसी रुमाल में श्रवण के दिए रुपए भी रख लिए। वह डेरे से बाहर आकर इधर उधर देखने लगी। आदमियों का रेला एक तरफ तेजी से भागने लगा। वो कुछ समझ पाती कि चीख पुकार मच गई। पता लगा कि मेले में हाथी बिगड़ जाने से भगदड़ मच गई है। काफी लोग भगदड़ में गिरने के कारण कुचल कर मर गए हैं। सुनकर गोमती का कलेजा मुंह को आने लगा। कहीं उनका श्रवण भी क्या इसी कारण अभी तक नहीं आया है? उन्होंने एक यात्री के पास जाकर पूछा, भैया ये किस समय की बात है? मांझी, शाम चार बजे नागा साधु हाथियों पर बैठकर स्नान करने जा रहे थे और पैसे फेंकते जा रहे थे। उनके फेंके पैसों को लूटने के कारण ये कांड हुआ। जो जख्मी हैं उन्हें अस्पताल पहुंचाया जा रहा है और जो मर गए हैं उन्हें सरकारी गाड़ी से वहां से हटाया जा रहा है। आपका भी कोई है? भैया, मेरा बेटा दो बजे घूमने निकला था और अभी तक नहीं लौटा है। उसका कोई फोटो है मांझी? यात्री ने पूछा। फोटो तो नहीं है, अब क्या करूं? गोमती रोने लगी। मांझी, आप रो मत, देखो सामने पुलिस चौकी है, आप वहां जाकर पता करो। गोमती ने चादर समेटकर थैले में रखी और पुलिस चौकी पहुंचकर रोने लगी। लाउडस्पीकर से कई बार अनाउंस कराया गया। फिर एक सहृदय सिपाही अपनी मोटरसाइकिल पर बिठाकर गोमती को वहां ले गया जहां मृतकों को एक साथ रखा गया था। एक माइनस दो अस्थायी बने अस्पतालों में भी ले गया जहां जख्मी पड़े लोग कराह रहे थे और डॉक्टर उनकी मरहमती करने में जुटे थे। श्रवण का वहां कहीं भी पता न था। तभी गोमती को ध्यान आया कि कहीं श्रवण डेरे पर लौट न आया हो और उनका इंतजार कर रहा हो या उन्हें डेरे पर न पाकर वह भी उन्हीं।
की तरह तलाश कर रहा हो। हालांकि पुलिस चौकी पर वह अपने बेटे का हुलिया बता आई थी और लौटने तक रोके रखने को भी कह आई थी। गोमती ने आकर मालूम किया तो पता चला कि उन्हें पूछने कोई नहीं आया था। वह डेरे पर गईं, वहां भी नहीं। आधी रात कभी डेरे में, कभी पुलिस चौकी पर कटी। जब रात के बारह बज गए तो पुलिस वालों ने कहा, मांझी, आप डेरे पर जाकर आराम करो, आपका बेटा यहाँ पूछने आया तो आपके पास भेज देंगे। पुत्र के लिए व्याकुल गोमती उसे खोजते हुए डेरे पर लौट आई। चादर बिछाकर लेट गई, लेकिन नींद आंखों से कोसों दूर थी। कहाँ चला गया श्रवण? इस कुंभ नगरी में कहाँ कहाँ ढूंढेगी? यहाँ उनका अपना है कौन? यदि श्रवण न लौटा तो अकेली घर कैसे लौटेंगी? बहू का सामना कैसे करेगी? खुद को ही कोसने लगी। व्यर्थ ही कुंभ नहाने की जिद कर बैठी। टिकट ही तो लाया था श्रवण, यदि मना कर देती तो टिकट वापस भी हो जाते, ऐसी फजीहत तो न होती। फिर गोमती को ख्याल आया कि कोई श्रवण को बहला फुसला कर तो नहीं ले गया। वह है भी सीधा, आसानी से दूसरों की बातों में आ जाता है। किसी ने कुछ सुंघा कर बेहोशी कर दिया हो और सारे पैसे व घड़ी अंगूठी छीन ली हो। मन में उठने वाली शंका को शंकाओं का अंत न था। दिन निकला, वह नहाना धोना सब भूलकर सीधी पुलिस चौकी पहुंच गईं। एक ही दिन में पुलिस चौकी वाले उन्हें पहचान गए थे। देखते ही बोले, मांझी, तुम्हारा बेटा नहीं लौटा। रोने लगी गोमती, कहाँ ढूंढूं, तुम ही बताओ। किसी ने मार काट कर कहीं डाल दिया हो तो तुम ही ढूंढ कर लाओ। गोमती का रोते रोते बुरा हाल हो गया। अम्मा, धीरज धरो, हम जरूर कुछ करेंगे। सभी डेरों पर अनाउंस कराएंगे। आपका बेटा मेले में कहीं भी होगा, जरूर आप तक पहुंचेगा। आप अपना नाम और पता लिखा दो। अब जाओ, स्नान ध्यान करो। पुलिस वालों को भी गोमती से हमदर्दी हो गई थी। गोमती डेरे पर लौट आई। गिरती पड़ती गंगा भी नहा ली और मन ही मन प्रार्थना की कि हे गंगा मैया, मेरा श्रवण जहां कहीं भी हो कुशल से हो। और वहीं घाट पर बैठकर हर आने जाने वाले को गौर से देखने लगी। उनकी निगाहें दूर दूर तक आने जाने वालों का पीछा करती, कहीं श्रवण आता दिख जाए। गंगा घाट पर बैठे सुबह से दोपहर हो गई। कल शाम से पेट में पानी की बूंद भी न गई थी। ऐंठन सी होने लगी। उन्हें ध्यान आया, यदि यहाँ स्वयं ही बीमार पड़ गई तो अपने श्रवण को कैसे ढूंढेगी। उसे ढूंढना है तो स्वयं को ठीक रखना होगा। यहाँ कौन है जो उन्हें मनुहार कर खिलाएगा। गोमती ने आलू की सब्जी के साथ चार पूरियां खाए। गंगाजल पिया तो थोड़ी शांति मिली। चार पूरियां शाम के लिए ये सोचकर बंधवा ली कि यहाँ तक न आ सकी तो डेरे में ही खा लेंगी या भूखा श्रवण लौटेगा तो उसे खिला देंगी। श्रवण का ध्यान आते ही उन्होंने कुछ केले भी खरीद लिए। ढूंढती ढूंढती अपने डेरे पर पहुंच गईं। पुलिस चौकी में भी झांक आई। देखते ही देखते आठ दिन निकल गए। मेला उखड़ने लगा। श्रवण भी नहीं लौटा। अब पुलिस वालों ने सलाह दी, अम्मा अपने घर लौट जाओ, लगता है आपका बेटा अब नहीं लौटेगा। मैं इतनी दूर अपने घर कैसे जाऊंगी? मैं तो अकेली कहीं आएगी नहीं। वो फिर रोने लगी। अच्छा अम्मा, अपने घर का फ़ोन नंबर बताओ, घर से कोई आकर ले जाएगा? पुलिस वालों ने पूछा। घर से मुझे लेने कौन आएगा? अकेली बहू बच्चों को छोड़कर कैसे आएगी? बहू किसी नाते रिश्तेदार को भेजकर बुलवा लेगी। आप किसी का भी नंबर बताओ। गोमती ने अपने दिमाग पर लाख जोर दिया, लेकिन हड़बड़ाहट में किसी का नंबर याद नहीं आया। दुख और परेशानी के चलते दिमाग में सभी गड्ढमड्डा गए। वो अपनी बेबसी पर फिर रोने लगी। बुढ़ापे में याददाश्त भी कमजोर हो जाती है। पुलिस चौकी में उन्हें रोता देख राह चलता एक यात्री ठिठका और पुलिस वालों से उनके रोने का कारण पूछने लगा। पुलिस वालों से सारी बात सुन कर वह यात्री बोला, आप इस वृद्धा को मेरे साथ भेज दीजिए, मैं भी उधर का ही रहने वाला हूँ। आज शाम चार बजे ट्रेन से जाऊंगा, इन्हें ट्रेन से उतार बस में बिठा दूंगा, यह आराम से अपने गांव पीपला पहुंच जाएंगी। सिपाहियों ने गोमती को उस अनजान व्यक्ति के साथ कर दिया। उसका पता और फोन नंबर अपनी डायरी में लिख लिया। गोमती उसके साथ चल तो रही थी, पर मन ही मन डर भी रही थी कि कहीं ये कोई ठग न हो, पर कहीं न कहीं किसी पर तो भरोसा करना ही पड़ेगा, वरना इस निर्जन में वो कब तक रहेंगी। मांझी, आप डरे नहीं, मेरा नाम बिट्ठन लाल है। लोग मुझे बिट्टू कहकर पुकारते हैं। राजकोट में बिट्ठा लाल हलवाई के नाम से मेरी दुकान है। आप अपने गांव पहुंचकर किसी से भी पूछ लेना। भरोसा रखो आप मुझ पर, यदि आप कहेंगी तो घर तक छोड़ आऊंगा। ये संसार एक दूसरे का हाथ पकड़कर ही तो चल रहा है। अब मुंह खोला गोमती ने, भैया विश्वास के सहारे ही तो तुम्हारे साथ आई हूँ। इतना उपकार ही क्या कम है कि तुम मुझे अपने साथ लाए हो। तुम मुझे बस में बिठा दोगे तो पीपला पहुंच जाऊंगी, पर बेटे के न मिलने का गम मुझे खाए जा रहा है। अगले दिन लगभग एक बजे गोमती बस से अपने गांव के स्टैंड पर उतरी और पैदल ही अपने घर की ओर चल दी। उनके पैर मनमन भर के हो रहे थे। उन्हें ये समझ में न आ रहा था कि बहू से कैसे मिलेंगी। इसी सोच विचार में वह अपने घर के द्वार तक पहुंच गईं। वहां खूब चहल पहल थी। घर के आगे कनात लगी थी।
और खाना चल रहा था। एक बार तो उन्हें लगा कि वो गलत जगह आ गई हैं। तभी पोते तन्मय की नज़र उन पर पड़ी और वह आश्चर्य और खुशी से चिल्लाया, पापा, दादी माँ लौट आई। दादी माँ ज़िंदा हैं। उसके चिल्लाने की आवाज़ सुनकर सब दौड़कर बाहर आए। शोर मच गया, अम्मा आ गई, गोमती आ गई। श्रवण भी दौड़कर आ गया और माँ से लिपट कर बोला, तुम कहाँ चली गई थी माँ? मैं तुम्हें ढूंढ कर थक गया। बहू श्वेता भी दौड़कर गोमती से लिपट गई और बोली, हाय, हमने सोचा था कि मांझी नहीं रही, यही न बहू, गोमती के जैसे जान चक्षु खुल गए, इसलिए आज अपनी सास की तेरहवीं कर रही। ओ और तू श्रवण, मुझे छोड़कर यहाँ चला आया। मैं तो पगला गई थी, घाट घाट तुझे ढूंढती रही, तू सकुशल है, तुझे देखकर मेरी जान लौट आई। माँ बेटे दोनों की निगाहें टकराईं और नीचे झुक गईं। अब ये दावत माँ के लौट आने की खुशी के उपलक्ष्य में है। सब खुशी खुशी खाओ, मेरी माँ वापस आ गई हैं। खुशी से नाचने लगा श्रवण। औरतों में कानाफूसी होने लगी, लेकिन फिर भी सब श्वेता और श्रवण को बधाई देने लगे। वे सभी रिश्तेदार जो गोमती की गमी में शामिल होने आए थे, गोमती के पांव छूने लगे। कोई बाजे वालों को बुला लाया, बाजे बजने लगे, बच्चे नाचने कूदने लगे। माहौल एकदम बदल गया। श्रवण को देखकर गोमती सब भूल गईं। शाम होते होते सारे रिश्तेदार खा पी कर विदा हो गए। रात को थक कर सब अपने अपने कमरों में जाकर सो गए। गोमती को भी काफी दिन बाद निश्चितता की नींद आए। अचानक रात में मांझी की आंखें खुल गईं। वह पानी पीने उठी। श्रवण के कमरे की बत्ती जल रही थी और धीरे धीरे बोलने की आवाज आ रही थी। बातों के बीच माँ सुनकर वह सटकर श्रवण के कमरे के बाहर कान लगाकर सुनने लगी। श्वेता कह रही थी, तुम तो माँ को मोक्ष दिलाने गए थे, माँ तो वापस आ गई। मैं तो माँ को डेरे में छोड़कर आ गया था, मुझे क्या पता कि माँ लौट आएंगी। माँ का हाथ गंगा में छोड़ नहीं पाया। पिछले आठ दिन से मेरी आत्मा मुझे धिक्कार रही थी। मैंने माँ को मारने या त्यागने का पाप किया था। मैं सारा दिन यही सोचता कि भूखी प्यासी मेरी माँ पता नहीं कहाँ कहाँ भटक रही होंगी। माँ ने मुझ पर विश्वास किया और मैंने माँ के साथ विश्वासघात किया। माँ को इस प्रकार गंगा घाट पर छोड़कर आने का अपराध जीवन भर दुख पहुँचाता रहेगा। अच्छा हुआ कि माँ लौट आई और मैं माँ की मृत्यु का कारण बनते बनते बच गया। बेटे की बातें सुनकर गोमती के पैरों तले जमीन कांपने लगी। सारा दृश्य उनकी आंखों के आगे सजीव हो उठा। वो इन आठ दिनों में लगभग सारा मेला क्षेत्र घूम ली।
उन्होंने बेटे के नाम की जगह जगह घोषणा कराई पर अपने नाम की घोषणा कहीं नहीं सुनी। इतना बड़ा झूठ बोला श्रवण ने मुझसे मुझसे मुक्त होने के लिए ही मुझे इलाहाबाद लेकर गया था। मैं इतना भार बन गई हूँ कि मेरे अपने ही मुझे जीते जी मारना चाहते हैं। वो खुद को संभाल पाती कि धड़ाम से वहीं गिर पड़ी। सब झेल गईं पर यह सदमा न झेल सकी। परित्यागा क्या पहली पत्नी को छोड़ पाया रितेश। रितेश अपने ऑफिस में काम में व्यस्त था। पेशे से वह एक बहुत बड़ी आर्किटेक्ट फर्म में काम करता था। सारा समय वह काम में डूबा रहता था। उम्र उसकी मात्र बत्तीस वर्ष की ही थी, लेकिन उसके दिमाग के घोड़े जब दौड़ते थे तब अनुभवी आर्किटेक्ट भी चारों खाने चित हो जाते थे। हमेशा शांत रहने वाला रितेश एकाकी जीवन व्यतीत कर रहा था। घर से ऑफिस और ऑफिस से घर तक ही रितेश का जीवन सीमित था। रितेश का व्यक्तित्व साधारण था, गेहुआ रंग और मध्यम कदकाठी। उसका शरीर किसी को आकर्षित नहीं करता था, लेकिन उसका काम और काम के प्रति समर्पण हर किसी को आकर्षित करता था। ऑफिस के नजदीक ही उसने रहने के लिए एक कमरा किराए पर लिया था। वो ऑफिस पैदल आया जाया करता था। उसके पास कोई कार, स्कूटर, बाइक वगैरह कुछ भी नहीं था। कमरे में एक बिस्तर, कुछ कपड़े, कुछ किताबें के अतिरिक्त कुछ बर्तन जिनमें वह अपना खाना बनाया करता था। दाल, रोटी, चावल बनाना वह सीख गया था और इन्हीं में अपना गुजारा करता था। कभी रोटी नहीं भी बनाता था, फलाहार से काम चल जाता था। ऑफिस में रिया नहीं आई थी। वह भी काम के प्रति समर्पित थी। सुबह सवेरे रिया को ऑफिस में रितेश नहीं देखा। वह एक प्रोजेक्ट पर रितेश के साथ काम कर रही थी। उसने फोन किया, लेकिन रितेश ने फोन नहीं उठाया। रितेश को रात में तेज बुखार हो गया था, जिस कारण वह करवटें बदलता रहा और सुबह नींद आए। तेज नींद के झोंके में फोन की घंटी उसे सुनाई नहीं दी। ऑफिस में रितेश के बॉस कमलनाथ को आश्चर्य हुआ कि बिना बताए रितेश कहाँ चला गया। उसने कोई संदेश भी नहीं छोड़ा। रितेश ऑफिस के समीप ही रहता था, इसलिए लंच समय में टहलते हुए कमलनाथ रितेश के घर की ओर रिया के संग चल दिए। रितेश एक मकान की तीसरी मंजिल पर बने एक कमरे में रहता था। जब कमलनाथ और रिया रितेश के कमरे में पहुंचे तब डॉक्टर रितेश का चेकअप कर रहा था। डॉक्टर ने दवाई का पर्चा लिख दिया। पर्चा तो आपने लिख दिया, लेकिन बिस्तर से उठने की हिम्मत ही नहीं हो रही है, रितेश ने डॉक्टर को अपनी लाचारी बताई। डॉक्टर ने अपने बैग से दवा निकालकर रितेश को दी और कहा, ये दवा अभी ले लो। पानी किधर है? पानी की बोतल बिस्तर के पास एक स्टूल पर रखी हुई थी। रितेश ने दवा ली। कमलनाथ ने डॉक्टर से रितेश की तबीयत का हालचाल पूछा। मैं कुछ टेस्ट लिख देता हूँ। लैब का टेक्नीशियन खून और पेशाब के सैंपल जांच के लिए यहीं से ले जाएगा। रितेश को तीन दिन से बुखार आ रहा था। मुझे टाइफाइड लग रहा है। डॉक्टर के जाने के बाद कमलनाथ ने रितेश से दवा का पर्चा लिया और रिया को केमिस्ट शॉप से दवा लाने को कहा। कमरे को देखकर ऐसा लगता है कि तुम अकेले रहते हो। कमलनाथ ने रितेश से पूछा। रितेश ने गर्दन हिलाकर हाँ बोल दिया। रितेश, तुम आराम करो, मैं यहाँ ऑफिस बॉय को भेज देता हूँ, वह तुम्हारी मदद कर देगा। तुम कुछ दिन आराम करो, काम हम देख लेंगे। रिया ने रितेश को दवा दी और कमलनाथ के संग वापस ऑफिस चली गई। रितेश को बार बार उतरते चढ़ते बुखार से कमजोरी हो गई। शाम को ऑफिस बॉय रितेश के लिए बाजार से कुछ फल ले आया और दाल चावल बना दिए। अगले दिन जांच रिपोर्ट आने पर टाइफाइड की पुष्टि हो गई। रितेश ऑफिस जाने की स्थिति में नहीं था। टाइफाइड ने उसका बदन निचोड़ लिया, जिस कारण वह ऑफिस नहीं जा सका। तीन दिन बाद कमलनाथ ने रितेश से उसकी तबीयत पूछी और उसके ऑफिस आने की असमर्थता जताने पर जरूरी काम निपटाने के लिए रिया को उसके घर जा कर काम करने को कहा। कमजोरी के कारण रितेश ने शेव भी नहीं बनाई थी। स्नान करने के पश्चात उसने कपड़े बदले थे और चाय बनाकर ब्रेड को चाय में डुबोकर खा रहा था। फाइल और लैपटॉप के साथ रिया रितेश के कमरे में पहुंची। पिछली शाम कमलनाथ से बातचीत के बाद रिया के उसके पास आकर काम करने का कार्यक्रम बन गया था। रितेश ने कमरा व्यवस्थित कर लिया था। बिस्तर पर नई बेडशीट बिछा दी थी और झाड़ लगाकर कमरा साफ कर दिया था। दो कुर्सी के साथ एक गोल मेज थी। सुबह का अखबार पढ़ते हुए रितेश चाय पी रहा था। ब्रेड को चाय में डुबाकर खाते देख रिया अपनी मुस्कुराहट रोक नहीं सकी। उसे अपने बचपन के दिन याद आ गए, जब वह भी चाय में बिस्कुट और ब्रेड डुबो कर खाती थी। मुस्कुराहट के पीछे का राज भी बता दो, रितेश ने आखिर पूछ ही लिया। रिया लैपटॉप और फाइल गोल मेज पर रख कर एक कुर्सी पर बैठ गई। रितेश ने रिया को चाय देते हुए कहा, अभी बनाई है, गरम है, पहले चाय पी लो, फिर काम करते हैं। बिस्कुट मीठे भी हैं और नमकीन भी हैं, कहकर रितेश ने बिस्कुट के डब्बे रिया के सामने रखे। चाय पीने के पश्चात दोनों ने काम आरंभ किया। एक घंटा काम करने के पश्चात रितेश ने आंखें बंद कर लीं। सर, आपको थकान हो रही है, कुछ देर के लिए काम रोक लेते हैं, बाद में कर लेते हैं। टाइफाइड ने बदन निचोड़ लिया है, एक मुश्त काम नहीं होता है। थोड़ा आराम करता हूँ, दस माइनस पंद्रह मिनट बाद काम करते हैं। जी सर, आप आराम कीजिए। रितेश ने एफएम रेडियो लगाया। रेडियो पर गीत आ रहा था, जिन्हें हम भूलना चाहें वो अक्सर याद आते हैं। रितेश ने एफएम स्टेशन बदल दिया, वहाँ नए गीत आ रहे थे। अच्छा गाना था, जिन्हें हम भूलना चाहें वो अक्सर याद आते हैं। रिया ने रितेश से कहा, पुराना गीत है और साथ में थोड़ा उदासी वाला, शायद आपको पसंद न आए, इसीलिए बदल लिया। सर, मुझे नए पुराने सभी गीत पसंद हैं। रिया की बात सुनकर रितेश मुस्करा दिया और काम फिर से शुरू कर दिया। धीमे स्वर में एफएम रेडियो बजता रहा और हर आधे घंटे बाद रितेश काम बंद कर दस मिनट आराम करता। दोपहर के एक बजे रिया ने रितेश से खाने के बारे में पूछा। अभी गरम कर देता हूँ, मूंग छिलके वाली दाल के साथ चावल बनाए हैं, आप भी लीजिए। रितेश ने कहा, मैं अपना टिफिन लाई हूँ, आप आराम कीजिए, मैं खाना गरम कर देती हूँ। खाना खाते समय रिया ने रितेश से पारिवारिक प्रश्न पूछ ही लिया, सर, आपकी तबीयत ठीक नहीं है, अपने घर से किसी को बुला दीजिए। बूढ़े माता पिता को मैं तकलीफ नहीं देना चाहता हूँ, दो चार दिन में ठीक हो जाऊंगा। बहन भाई अपने परिवार के साथ दूसरे शहर में रहते हैं। अब बुखार तो उतर ही गया है। आपके माता पिता कहाँ रहते हैं? बड़े भाई के साथ रहते हैं। आप विवाह कर लीजिए, एक से दो भले। रिया की बात सुनकर रितेश मुस्करा दिया और खाना खाने के बाद बोला, विवाह के कारण ही यहाँ अकेला रह रहा हूँ। आपकी पत्नी अलग रहती है। मेरा पत्नी से तलाक हो गया है। चार साल पहले मेरा रीमा से विवाह हुआ था। मैं भी आर्किटेक्ट और रीमा भी आर्किटेक्ट। हम दोनों एक ही कंपनी में काम करते थे। उस समय हम कोलकाता में काम करते थे। विवाह के एक महीने बाद ही रीमा अपने मायके गुवाहाटी गई और लौटकर नहीं आई। मैंने उसे बुलाया, गुवाहाटी भी कई बार लेने गया, पर वह मेरे साथ रहने को तैयार नहीं हुई। छह महीने के प्रयास के बाद मैंने थककर बिना किसी कारण के रीमा का परित्याग करने पर हिंदू मैरिज एक्ट के अंतर्गत तलाक ले लिया। पिछले वर्ष कोर्ट ने तलाक पर मुहर लगा दी और मैं कोलकाता छोड़कर दिल्ली आ गया। कोई कारण तो अवश्य होगा। उसने कोर्ट में भी कोई कारण नहीं बताया और तलाक हो गया। विवाह के बाद हम मुश्किल से एक महीना साथ रहे। मुझे आज तक उसका बिना कारण छोड़कर चले जाने का रहस्य समझ नहीं आया।
जब उसे रहना ही नहीं था, तब विवाह क्यों किया? खैर, अब एक वर्ष से अकेला रह रहा हूँ। अपने गुजारे के लिए खाना बना लेता हूँ। आप जो गीत सुन रही थी, वह मेरे हाल पर सही बैठता है। डॉट। रीमा को भूलना चाहता हूँ और वो याद आ जाती है। वो तो मैं देख रही हूँ। रिया पूरे दिन रितेश के साथ रही, मिलजुल कर काम करते रहे और शाम को अपने बॉस कमलनाथ को कार्य प्रगति की सूचना दी। कमलनाथ ने रितेश को आराम करने को कहा कि ऑफिस आने की जल्दी न करे और रिया को अगले तीन माइनस चार दिन रितेश के घर से काम करने को कहा। रिया, हमारे बॉस भी महान हैं। मुझे आराम करने को कह रहे हैं और तुम्हें मेरे साथ काम करने को कह रहे हैं। जब काम करूँगा तब आराम कैसे करूँगा? मैं आपको परेशान नहीं करूँगी। आप अधिक आराम कीजिए और सिर्फ मुझे काम बता दीजिए। काम मैं कर लूँगी, क्योंकि मैंने ऐसे प्रोजेक्ट पर काम नहीं किया है, इसलिए आपको अधिक नहीं थोड़ा सा परेशान करूँगी। रिया, मैं तो मजाक कर रहा था, क्योंकि तुम्हें मालूम है कि मैं एक मिनट भी खाली नहीं बैठ सकता हूँ। आप आराम कीजिए, अपना खाना मत बनाना। मैं आपके लिए खाना ले आऊँगी। शाम को तो बनाना ही होगा। शाम को जाते समय में बना दूंगी। एक सप्ताह तक रिया रितेश के घर आकर काम करती रही। शनिवार और रविवार की छुट्टी वाले दिन भी रिया रितेश के घर आए। काम करने के साथ दोनों पारिवारिक और ऑफिस की बातों पर चर्चा करते। रिया भी तलाकशुदा थी, जिसका अभी छह महीने पहले ही आपसी रजामंदी से तलाक हुआ था। रिया अपने टिफिन में रितेश का भी खाना लाती और रात का खाना बनाकर जाती। एक सप्ताह में रितेश और रिया ने अपने जीवन को साझा किया और छोटे से समय में कुछ नज़दीक होते हुए रितेश स्वस्थ होने के बाद ऑफिस आने लगा। रिया रितेश के लिए खाना यथापूर्वक लाती रही। धीरे धीरे नज़दीकियां बढ़ने लगी और पाँच महीने बाद दोनों एक दूसरे के बिना अधूरे से लगने लगे। एक दिन उनके बॉस कमलनाथ ने उन्हें नया जीवन आरंभ करने की सलाह दी। रितेश और रिया विवाह के बंधन में बंध गए। दिन गुजरते गए और दोनों दो से तीन हो गए। एक पुत्री के आने से दोनों का जीवन पूर्ण हो गया। रितेश कामयाबी की सीढ़ियां चढ़ता गया। आर्किटेक्ट एसोसिएशन के अधिवेशन में रितेश का कोलकाता जाना हुआ। वहां रीमा ने उसे देख लिया। रितेश अपना कार्य संपन्न करने के बाद दिल्ली वापस आ गया। थोड़े दिन बाद उसे कोर्ट से नोटिस मिला। नोटिस रीमा ने दंड प्रक्रिया संहिता क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के सेक्शन 125 के अंतर्गत गुजारा भत्ता देने के लिए था। नोटिस मिलने पर उदास रितेश से रिया ने कारण पूछा। रिया, जब तुम्हारा तलाक हुआ था तब गुजारा भत्ता के लिए कोई आदेश जारी हुआ था? रितेश, मेरा तलाक आपसी सहमति से हुआ था। हमारा लिखित अनुबंध हुआ था जिसके तहत मुझे एकमुश्त रकम मिली थी। लेकिन तुम ये क्यों पूछ रहे हो? रीमा ने गुजारा भत्ता के लिए कोर्ट में केस किया है। रितेश ने कोर्ट के नोटिस को रिया के आगे किया। जब तुम्हारा तलाक हुआ था तब गुजारा भत्ता नहीं मांगा था। रिया, ये नोटिस मुझे इसलिए हैरान कर रहा है कि तलाक के केस के दौरान रीमा ने कोई प्रतिरोध नहीं किया था। शादी के एक महीने के बाद बिना कारण वह मुझे छोड़ गई थी। इसी कारण पर तलाक हो गया था और उसने गुजारा भत्ता के लिए कोई जिक्र ही नहीं किया था। अब क्या होगा? कोर्ट का नोटिस है, वकील से बात करनी होगी। कोलकाता कोर्ट में तलाक हुआ था, वहीं कोर्ट में केस किया है। अब सारी कार्यवाही कोलकाता में होगी। दिल्ली में रहने वाला कोलकाता कोर्ट के चक्कर काटेगा। मुसीबत ही मुसीबत है। काम का हर्ज भी होगा। कोलकाता आने जाने का खर्चा, वकील की फीस के साथ दिमाग 24 घंटे खराब और परेशान रहेगा। कहकर रितेश गहरी सोच में डूब गया। तुम चिंता मत करो, अब जो मुसीबत आ गई है उस का मुकाबला मिलकर करेंगे। आप वकील से बात करो, अधिक चिंता मत करो। रिया को अपने साथ कंधे से कंधे मिलाकर खड़ा देख रितेश में हिम्मत आ गई और कोलकाता में उस वकील से बात की जिस ने उसका तलाक का केस लड़ा था। वकील बैनर्जी बाबू ने रितेश को कोलकाता आकर एक बार मिलने को कहा ताकि केस की पैरवी की जा सके। रितेश के साथ रिया भी कोलकाता में वकील बैनर्जी से मिली। वकील बैनर्जी तलाक की पुरानी फाइल देखकर कहता है कि आपका तलाक परित्याग के कारण हुआ था। रीमा ने बिना कारण आपका परित्याग किया है। गुजारा भत्ता क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के सेक्शन 125 के अंदर मिलता है। उसने देरी से केस फाइल किया है जिसका हम विरोध करेंगे और दूसरी आपत्ति हमारी सेक्रान 125 फोर के अंतर्गत करेंगे कि रीमा ने बिना किसी कारण आपका परित्याग किया और आपके साथ रहने से इनकार किया था। इन्हीं वजहों से तलाक मिला था और आपका गुजारा भत्ता देना नहीं बनता है। आप केस जीतेंगे, आप बेफिक्र रहें। रिया ने अपने तलाक का जिक्र किया। तब वकील बैनर्जी ने समझाया कि सेक्शन 125 के तहत आपसी रजामंदी से हुए तलाक में समझौते के अंतर्गत गुजारा भत्ता नहीं बनता है, क्योंकि ऐसे केस में एकमुश्त राशि पर समझौता होता है। रितेश कोर्ट की तारीख पर कोलकाता आया। रीमा से आमना सामना हुआ। रितेश ने कहा, रीमा, तुमने बिना किसी कारण के मेरा परित्याग किया था, जिस कारण हमारा तलाक हुआ और अब तुम गुजारा भत्ता मांग रही हो, जो तुम्हारा हक भी नहीं है और मिलेगा भी नहीं। रितेश, ये तो मेरा हक है, पहले नहीं मांगा, अब मांग लिया, ये तो देना ही होगा तुम्हें। जब शादी से भाग गई तब हक नहीं बनता है। कानून महिलाओं को सुरक्षा प्रदान करता है, तुम मेरा हक नहीं छीन सकते हो। अपने मन से पूछो, जब वैवाहिक जीवन का कोई दायित्व नहीं निभाया, तुम भाग खड़ी हुई, इसको भगोड़ा कहते हैं। कोर्ट भगोड़ों से कोई सहानुभूति नहीं रखती है। तुम अपना केस वापस ले लो। मैंने केस वापस लेने के लिए नहीं किया है, गुजारा भत्ता लेने के लिए किया है। क्या तुमने शादी गुजारा भत्ता लेने के लिए की थी? बिल्कुल यही समझो। तुम भारतीय स्त्री के नाम पर एक कलंक हो। विवाह जन्म जन्म का रिश्ता होता है। पति और पत्नी अपना संपूर्ण जीवन एक दूसरे पर न्यौछावर करते हैं। सुख और दुख में बराबर के भागीदार होते हैं। तुमने क्या किया? विवाह से भाग खड़ी हुई सिर्फ गुजारा भत्ता लेने के लिए। अब जो भी बात होगी कोर्ट में होगी, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी है, कहकर रीमा चली गई। कोर्ट में हर दूसरे महीने तारीख पड़ जाती। रितेश को ऑफिस से छुट्टी लेकर कोलकाता जाना पड़ता। वकील से बात करके पेशी के दौरान की रणनीति बनानी पड़ती। कभी जज महोदय छुट्टी पर होते तो कभी रीमा का वकील तारीख ले लेता कि वह दूसरी कोर्ट में व्यस्त है। कभी उसका वकील तारीख लेता और कभी वकीलों की हड़ताल के कारण तारीख मिल जाती। एक बार जज का तबादला हो गया और नए जज ने तारीख दे दी। तारीख पर तारीख के बीच कभी कभार दो चार मिनट की सुनवाई हो जाती। रितेश कोर्ट के पचड़ों से परेशान था, लेकिन कोई रास्ता नहीं निकल पा रहा था। आखिर तीन वर्ष बाद कोर्ट का फैसला आया। रीमा की ओर से तर्क दिया गया कि सेक्शन 125 के अंतर्गत तलाक के बाद पत्नी को गुजारा भत्ता का हक है, क्योंकि उसने दूसरा विवाह नहीं किया। जबकि रितेश की ओर से तर्क दिया गया, क्योंकि रीमा स्वयं विवाह के एक महीने बाद भाग गई थी और कई प्रयासों के बावजूद रितेश के संग नहीं रही और रीमा ने रितेश का परित्याग कर दिया और इसी कारण हिंदू मैरिज एक्ट के अंतर्गत तलाक हुआ और सेक्शन 125 फोर के अंतर्गत रीमा जानबूझकर रितेश के साथ नहीं रही, इसलिए वो गुजारा भत्ता की हकदार नहीं है। कोर्ट ने रितेश के पक्ष में फैसला दिया। रितेश प्रसन्न हो गया, लेकिन रीमा ने कोर्ट से बाहर आते ही रितेश को हाईकोर्ट में मिलने की चेतावनी दे दी। रीमा ने हाईकोर्ट में अपील दायर की। अगले तीन वर्ष कोलकाता हाईकोर्ट के चक्कर काटने में लग गए। हाईकोर्ट ने रीमा के पक्ष में फैसला सुनाया। हाईकोर्ट ने रीमा के पक्ष में फैसला इस आधार पर दिया कि रीमा का रितेश के साथ तलाक हो गया है, उसने दोबारा विवाह नहीं किया। सेक्रान 125 के तहत रीमा गुजारा भत्ता की हकदार है। हाईकोर्ट के फैसले से रितेश मायूस हो गया कि उसे किस जुर्म की सजा मिल रही है। जुर्म उसका इतना कि उसने अपने साथ ऑफिस में काम करने वाली सहकर्मी से विवाह किया, जो एक महीने बाद उसे त्याग कर भाग गई। गलती पत्नी की और गुजारा भत्ता दे पति, ये कहाँ का इंसाफ है। रिया ने रितेश का हौसला बढ़ाते हुए सुप्रीम कोर्ट में अपील करने की सलाह दी। रिया, आज छह वर्ष हो गए हैं मुकदमा लड़ते हुए, हिम्मत टूट गई है, अब बिना कसूर के सजा काट रहा हूँ मैं। रितेश, हमारे देश और समाज की यह बहुत बड़ी विडंबना है कि बेकसूर सजा भुगतता है और कसूरवार मजे करते हैं। सेक्शन 125 एक भले काम के लिए बनाया गया है, लेकिन इसका दुरुपयोग रीमा जैसी औरतें करती हैं, जो भले पुरुषों से विवाह कर के छोड़ देती हैं और पुरुषों को जीवन भर बिना किसी कारण के दंड भुगतना पड़ता है। रितेश ने सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर की। सुप्रीम कोर्ट में अपील का फैसला तीन वर्ष बाद आया। सुप्रीम कोर्ट ने रितेश की दलील को अस्वीकार कर दिया कि रीमा ने दूसरी शादी नहीं की, इसलिए रीमा गुजारा भत्ता की हकदार है। विवाह के बाद रीमा ने रितेश का परित्याग किया, जिस कारण हिंदू मैरिज एक्ट के अंतर्गत तलाक हो गया। सेक्शन 125 में तलाक के बाद गुजारा भत्ता है। तलाक के बाद रीमा और रितेश स्वाभाविक रूप से अलग रहेंगे। यह अलग रहना ही गुजारा भत्ता दिलाता है। रितेश की इस दलील को सुप्रीम कोर्ट ने ठुकरा दिया कि यह किसका परित्याग है। रीमा ने जानबूझकर बिना कारण के रितेश का परित्याग किया और इस परित्याग के कारण रीमा को गुजारा भत्ता नहीं मिलना चाहिए। रीमा पढ़ी लिखी आर्किटेक्ट है, वह स्वयं अपने पैरों पर खड़ी हो सकती है, लेकिन रीमा ने स्वयं को बेरोजगार बताया। रीमा ने दोबारा विवाह नहीं किया और बेरोजगार की बात मानते हुए रीमा के हक में फैसला किया। दस वर्ष की लंबी कानूनी लड़ाई में चंद सिक्कों की जीत से रीमा को क्या मिला, ये रितेश और रिया नहीं समझ सके। ऐसी स्त्रियों को गुजारा भत्ता का कानून भी बेसिर पैर का लगा, लेकिन उनके हाथ सुप्रीम कोर्ट के फैसले से बंधे हुए थे। आखिर कानून को अंधा क्यों बनाया हुआ है? अबला नारी को संरक्षण मिलना चाहिए, लेकिन अबला पुरुष को सबला नारी से भी बचाना चाहिए। कानून को किताब से निकालकर व्यवहारिक निर्णय लेने चाहिए। रितेश और रिया जवाब ढूँढने में नाकामयाब हैं। उनके हाथ दस वर्ष की लंबी लड़ाई के बाद सिर्फ निराशा ही मिली। सच झूठ के आवरण में छिपकर अपना स्वरूप खो बैठा।